नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, सिक्किम में अभी रिसेंट में क्या है कि Glacial Lake Outburst हुआ, जिसकी वजह से वहाँ पे फ्लड्स आ गए। इस फ्लड्स में लगभग अब तक 25 लोग मर चुके हैं और लगभग दो से सतहत्तर से ज़्यादा घर जो है बिल्कुल तबाह हो चुके हैं। इसके साथ साथ आप देखेंगे कि जिन एरियाज़ में फ्लड्स आए वहाँ पे वाटर पाइपलाइन, सीवेज लाइन ये बुरी तरीके से इफेक्टेड हुए हैं और mainly four district Mangan, Gangtok, Pakyong, Namchi ये ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो कि मेजरली इससे ज़्यादा अफेक्टेड हुए हैं। तो अभी रिसेंट में जो ये इंसिडेंट हुआ है Glacial Lake Outburst, ये एक्चुअल में है क्या? देखिए upsc में ये Geography सेक्शन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Glacial Lake Outburst ये जियोग्राफिकल, अ, फिनोमिना है, एक इंसिडेंट है, फिनोमिना तो हम नहीं कहेंगे, ये इंसिडेंट है, एक घटना है जो कि काफ़ी हद तक इस, अ, ह्यूमंस भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तो Glacial Lake Outburst होता क्या है, किन कारणों की वजह से ये आता है और हिमालयन माउंटेन्स में इसको लेकर क्या पॉसिबिलिटीज़ है कि फ्यूचर में क्या इस तरीके के हमें और ज़्यादा आउटबर्स्ट देखने को मिल सकते हैं, फ्लड्स देखने को मिल सकते हैं, हम इसको कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, देखिए ये कुछ तस्वीर है आपके सामने, आपको यहाँ स्क्रीन पे दिखाई दे रही होगी। ये पहली तस्वीर तो दिखा रही है कि किस तरीके से जो सिक्किम में फ्लड्स आया उसकी वजह से जो डैमेज हुआ है ये उसको दिखा रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से ये जो घर है पूरी तरीके से डूब चुके हैं, अ, इस फ्लड्स में, और लोग अपने छतों पर, बालकनियों में, ऊपर फ्लोर, ऊपर वाले फ्लोर पर वहाँ पर फंस चुके हैं। तो इस तरीके से बहुत बुरी सिचुएशन है, वहाँ पे जो वाटर सप्लाई है वो बुरी तरीके से इफेक्टेड है। साथ ही साथ आप एक ये डैम देखिए, इस डैम का नाम है चुंगथांग डैम। अब इस डैम में अगर आप देखेंगे तो ये अर्लियर पिक्चर है, ये वाली जो पिक्चर है ये अर्लियर पिक्चर है, फ्लड्स के आने से पहले की पिक्चर। और आप देखिए ये फ्लड्स के आने के बाद की पिक्चर, ये कैसी पिक्चर है। तो ये फ्लड्स इतना ज़्यादा खतरनाक था कि ये जो डैम है ये पूरी तरीके से डैमेज हो गया, टूट गया, और इसकी वजह से जो वाटर था उसका, अ, जो फ्लो था वो एकदम से जो, अ, लो लाइंग एरियाज था इस डैम के आगे, वहाँ पे उस एरियाज़ में पूरी तरीके से पानी भर गया और सिचुएशन बहुत ज़्यादा वर्स्ट हो गई। इसके साथ साथ बहुत सारे लोग मिसिंग हैं और उनका भी पता लगाया जा रहा है। चलिए समझने की कोशिश करते हैं कि जो चुंगथांग डैम है, जैसे कि मैंने आपको अभी पिक्चर भी दिखाई इस डैम की, ये डैम आखिर क्या है। ये डैम जो है it's a hydro electric power station located in Chungthang, जो कि सिक्किम में एक टाउन है, ठीक है। और ये hydro electric power station project है। इसके तहत जो मेनली जो डैम से जो बिजली बनाई जाती है उसका, अ, इस्तेमाल इसमें किया जाएगा। वही हम बात करें इस प्रोजेक्ट की तो it's a part of Teesta stage 3 hydro electric project, जो कि 1200 मेगावाट का प्रोजेक्ट है।
अब इसके साथ साथ आपको तीस्ता रिवर के बारे में भी पता होना चाहिए। देखिए तीस्ता रिवर आप देखेंगे ना तो ये जनरली क्या है कि एक ट्रांस हिमालयन रिवर है और ये ब्रह्मपुत्रा की एक ट्रिब्यूटरी है। ये इंडिया से होते हुए बांग्लादेश में जाती है और वहाँ पे वापस से ब्रह्मपुत्रा में मर्ज हो जाती है और फिर जो बे ऑफ बंगाल है उसमें जाके मिल जाती है। तो ये जो तीस्ता रिवर है ये एक आप देखेंगे कि मेजर सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है for Sikkim and West Bengal, और उसी का एक पार्ट था चुंगथांग डैम जो कि बुरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो चुका है। ठीक है, आपने तस्वीर भी देखी है अभी। आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं इस जो Glacial Lake Outburst जो हम पढ़ने जा रहे हैं उसके बारे में। देखिए जो Glacial Lake Outburst जैसा कि मैंने आपको बताया ये क्या है, इसको समझने से पहले आपको कुछ कंसेप्ट्स पता होने चाहिए, तभी आप Glacial Lake Outburst का जो प्रोसेस है, जो इंसिडेंट है उसको आप समझ पाएंगे। देखिए सबसे पहले हम हमें समझने की ज़रूरत है मोरेन्स के बारे में कि भाई मोरेन्स क्या होते हैं। ठीक है, अब आपको जैसा इस तस्वीर में दिखाई भी दे रहा होगा, ये जो तस्वीर है इसमें यहाँ पे देखिए ये जो ग्लेशियर्स हैं ये सारे, अब होता क्या है कि ग्लेशियर्स ना मेल्ट होते हैं धीरे, जैसे जैसे टेम्परेचर राइज होता है ये ग्लेशियर मेल्ट होते हैं, और जब ये ग्लेशियर मेल्ट होते हैं तो ये ग्लेशियर फ्लो होने लगते हैं धीरे लो लाइंग एरिया की तरफ। ठीक है, अब आप देखेंगे कि जब ये ग्लेशियर फ्लो होते हैं ना नीचे की तरफ तो ये अपने साथ बहुत सारे सेडिमेंट्स, सॉइल, बहुत कंकड़ पत्थर, ये सारी चीज़ें अपने साथ लेकर आते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये अपने साथ बिल्कुल मतलब ये साथ के साथ क्या क्या ना इसको डिपॉजिट भी करते जाते हैं। ठीक है, अब आप देखेंगे तो ये जो सेडिमेंट्स जो ये लेकर आ रहे हैं ना, इसी को हम मोरेन्स कहते हैं। ठीक है, I hope आप समझ गए होंगे मोरेन्स क्या होता है। अब ये मोरेन्स तीन तरीके के होते हैं। पहला होता है टर्मिनल मोरेन्स। टर्मिनल मोरेन्स को आप फ्रंटल मोरेन्स भी कह सकते हैं। ये आपको तस्वीर में जो दिखाई दे रहा है ये ये वाला जो एरिया जो फ्रंट में है, इस ग्लेशियर के जो फ्रंट में जो यहाँ पे आपको दिख रहा है सेडिमेंट, ये है फ्रंटल। इसके बाद एक आता है लेटरल मोरेन्स। अब ये लेटरल मोरेन्स जो कि साइड वाले है, ये ये बिल्कुल जो साइड का है, ये बिल्कुल ये होते हैं लेटरल मोरेन्स। और एक होता है मिडिवल, मिडिवल मोरेन्स। मिडिवल मोरेन्स जो ये बीच का है। अब ये मिडिवल मोरेन्स ज़रूरी नहीं है कि हमेशा आपको देखने को मिलेगा, ये जनरली तभी बनता है जब दो अलग-अलग चैनल्स के थ्रू जब ये ग्लेशियर्स आते हैं और आपस में मिल जाते हैं, तब हमें देखने को मिलता है ये मिडिवल मोरेन्स। तो I hope आप मोरेन्स समझ गए होंगे। मोरेन्स यानी कि सेडिमेंट्स जो कि ये ग्लेशियर्स लेकर आते हैं, ठीक है, अपने साथ। आगे बढ़ते हैं। अब आप इस तस्वीर को देखिए, इस तस्वीर में आपको दिखाई दे रहा होगा ये, ये जो है ये है ग्लेशियर, ये है ग्लेशियर, ठीक है, ये पूरा ग्लेशियर है और ये ग्लेशियर धीरे धीरे मेल्ट हो रहा है और जैसे जैसे मेल्ट हो रहा है ये फ्लो हो रहा है आगे की तरफ, और इसके आगे का जो ये हिस्सा है ये, ये है मोरेन्स, ठीक है, ये है पूरा मोरेन्स। ये मेनली जो सेडिमेंट्स जो ये लेकर आते हैं ग्लेशियर्स, ये वो होते हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम इसको समझने की कोशिश करते हैं जो कि अभी फ्लड आया है सिक्किम में। मेनली आप देखेंगे जो साउथ लोनाक, ये ग्लेशियर है साउथ लोनाक, ये सिक्किम में है। अब जनरली क्या है कि ये ग्लेशियर ना धीरे धीरे क्या है मेल्ट हो रहा है और इसकी वजह से ना साउथ लोनाक लेक, ये लेक यहाँ पे फॉर्म हो रहा है। अब इस तस्वीर को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें यहाँ पे आपको कुछ लाइनें दिख रही हैं, रेड में, ग्रीन में, ब्लू में। ये जनरली जो लाइन्स है ये दिखा रही हैं कि इस ग्लेशियर पहले इसका एक्सटेंट कहाँ तक था। जैसे कि अगर आप देखेंगे तो ये जो ब्लू वाली लाइन है ये ये शो कर रही है कि पहले 1960 के आसपास ये पूरा यहाँ तक जो था ग्लेशियर था, लेकिन धीरे धीरे क्या है कि ये मेल्ट होने लगा। और अब आप प्रेजेंट की सिचुएशन देखेंगे तो ये जो पूरा एरिया है ये है ग्लेशियर और ये जो है ये लेक है। तो ये है साउथ लोनाक लेक, ये पूरा जो है ये साउथ लोनाक लेक है और ये है ग्लेशियर, साउथ लोनाक ग्लेशियर, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। इस तस्वीर को ध्यान से देखिए, ये वही लेक है जिसमें कि जिसमें कि ये ग्लेशियर आउटबर्स्ट हुआ है, ठीक है। तो ये देखिए, इस तस्वीर, पहली तस्वीर को ध्यान से देखिए, ये जो है ये है करंट ग्लेशियर टर्मिनस, यानी कि यहाँ पे आप इसको कह सकते हैं कि ये जो है ये फ्रंटल मोरेन जो हम कहते हैं ये वो है, ये साउथ लोनाक ग्लेशियर है, ठीक है, और ये उसका लेटरल मोरेन है। और यहाँ पे हमें देखने को क्या मिल रहा है, साउथ लोनाक लेक, ठीक है। आप इस तस्वीर को देख सकते हैं, ये इसी की तस्वीर है, लेकिन ये दूसरे पर्सपेक्टिव से ली गई है, दूसरे एंगल से। ये लेटरल मोरेन्स हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये फ्रंटल मोरेन्स है, और ये जो है ये साउथ लोनाक लेक है। अब हम इसको ना एक इमेज के थ्रू और समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये कैसे फॉर्म होता है। देखिए जनरली क्या होता है, अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ, हाँ यहाँ पे हम समझने की कोशिश करते हैं। सपोज़ करके मान के चलिए कि जैसे होता क्या है, मैं आपको समझाता हूँ। मान के चलिए ये है ग्लेशियर, ठीक है, ये है ग्लेशियर। अब ये ग्लेशियर क्या है कि धीरे धीरे ना मेल्ट होता है, और जैसे ही ये मेल्ट होता है ये फ्लो होने लगता है, और फ्लो होने के बाद ये एक लो लाइंग एरिया होता है, यहाँ पे ये इकट्ठा होने लगता है in the form of water, और जैसे जैसे ये कलेक्ट होता है ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है लेक। अब आप देखेंगे कि यहाँ पे होता है फ्रंटल मोरेन। ये फ्रंटल मोरेन क्या करता है कि इस लेक्स को, इस वाटर को आगे जाने नहीं देता, लेकिन क्योंकि ये जो मोरेन है ये सेडिमेंट्स का बना हुआ है तो ये लूजली है। लूजली इन द सेंस अगर यहाँ पे वाटर का फ्लो जैसे जैसे बढ़ता जाएगा इसकी जो होल्डिंग कैपेसिटी है वो कम हो जाएगी, और एक टाइम ऐसा आएगा कि ये पूरी तरीके से स्लाइड स्लाइड हो जाएगा, फिसल जाएगा, और ये जो पूरा जो मोरेन है यहाँ से ये बह जाएगा इस पानी के साथ, और एक तरीके से जैसे ही ये बहेगा ये पूरा का पूरा पानी आगे की तरफ जाएगा और यहाँ पे फ्लड्स जैसी सिचुएशन क्रिएट हो जाएंगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखेंगे ग्लेशियल जो लेक आउटबर्स्ट की जो सिचुएशन है वो क्रिएट होती है।
देखिए, ये जो तस्वीर है, इस तस्वीर को ध्यान से देखिए, ये सैटेलाइट इमेज है। ये सैटेलाइट इमेज इसरो द्वारा जारी की गई है, जिसमें कि जो सिचुएशन है साउथ लोनाक लेक की वो दिखाई गई है। आप देखेंगे कि 17 सितंबर की डेट में ये जो तस्वीर ली गई थी साउथ लोनाक लेक की, इसमें आप देखिए पूरा एरिया जो है ये लेक का है। वहीं आप देखिए अट्ठारह सेप्ट सॉरी ट्वेंटी एट सेप्टेम्बर को तो इसका जो एरिया है वो पहले के मुकाबले थोड़ा सा बढ़ गया है। कैसे बढ़ा है, इसमें आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि 17 सितंबर को ये 162 हेक्टेयर के आसपास था, जो कि ये 167 हो जाता है 28 सितंबर को। लेकिन 4 अक्टूबर की दिन, जिस दिन की ये घटना होती है, ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट होता है, उस दिन अगर आप देखें तो इसका साइज़ देखिए इस लेक का कितना छोटा सा रह गया। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि जो ग्लेशियल लेक है ये आउटबर्स्ट हो गया अचानक से और सारा जो ये पानी है लेक का वो आगे फ्लो हो गया और इस वजह से यहाँ पे जो पानी है वो बिल्कुल मतलब कम रह गया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे दिखा भी रखा है लगभग सिक्सटी हेक्टेयर के आसपास जो है वो यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा वाटर। अब सवाल उठता है कि आखिर ये ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट होता क्यों है? कि लेक में अगर मान लीजिए पानी है तो ये पानी इकट्ठा होते जा रहा है तो अचानक से बर्स्ट कैसे हो, कैसे होता है? अब ये बर्स्ट तब होता है जब कुछ इसके साथ साथ कुछ घटनाएँ, जैसे मान लीजिए हैवी रेनफॉल हो जाए। अब हैवी रेनफॉल होने के होने की वजह से क्या होगा? हैवी रेनफॉल जैसे ही होगा, आप देखेंगे कि जो पानी है ना उस लेक में वो अचानक से बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से जो मोरेन्स होते हैं उनकी होल्डिंग कैपेसिटी जो होगी वो एक तरीके से ख़त्म हो जाएगी और वो एकदम से बर्स्ट हो जाएगा। इसके साथ साथ कुछ और घटनाएँ, जैसे कि मान लीजिए अर्थक्वेक आ जाए, लैंडस्लाइड हो जाए उस एरिया में, है ना, इस तरह की घटनाएँ होती हैं, तब भी क्या होता है कि जो ये मोरेन्स होते हैं, क्योंकि ये लूजली होते हैं, सेडिमेंट्स के बने होते हैं, ये वीक हो जाते हैं और जो लेक होता है वो बर्स्ट हो जाता है। तो ये कुछ रीजंस हैं जिनकी वजह से जो ये ग्लेशियल लेक है ये आउटबर्स्ट हो जाता है। अगर हम बात करें इंडिया की, तो देखिए इंडिया की इस तस्वीर को ध्यान से देखिए, ये जो पूरा एरिया आपको दिख रहा है ये हिमालय का एरिया है। इस हिमालय एरियाज़ में आपको बहुत सारे ग्लेशियर्स देखने को मिलेंगे और जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है ना, यहाँ पे हमें बहुत सारे ग्लेशियल लेक्स भी देखने को मिलेंगे। अब इस ग्लेशियल लेक्स, अब क्योंकि ग्लेशियल लेक्स धीरे धीरे बनते जा रहे हैं, तो यहाँ पे हमें जो ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट की जो का जो इंसिडेंट है वो भी देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि अगर आप देखेंगे हिमालय, तो हिमालय बहुत ही अर्थक्वेक के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही सेंसिटिव जोन है, ठीक है। यहाँ पे अक्सर हमें फ्रिक्वेंटली अर्थक्वेक्स देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ अगर आप देखेंगे हिमालय की, तो हिमालय जनरली सेडिमेंट्री रॉक्स के बने हुए हैं और सेडिमेंट्री रॉक्स जो होते हैं बहुत ही लूजली होते हैं, तो इस वजह से यहाँ पे लैंडस्लाइड्स जैसी जो घटनाएँ होती हैं, जो इंसिडेंट होती हैं, वो बहुत ही फ्रिक्वेंट होती हैं। तो इस तरह इन चीज़ों की वजह से भी यहाँ पे हमें ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे।
अब सवाल उठता है कि क्या इन्हीं की वजह से होता है? नहीं, ह्यूमन फैक्टर्स की वजह से भी ये कई बार क्रिएट होता है। अब ह्यूमन फैक्टर्स की वजह से कैसे? जैसे कि मैंने बताया ग्लोबल वार्मिंग, अगर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, टेम्परेचर राइज हो रहा है, तो सीधी सी बात है इसकी वजह से हैवी रेनफॉल होगा, ग्लेशियर तो मेल्ट होंगे ही होंगे, तो लेक्स भी बनेंगे, काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम में पानी इकट्ठा हो जाएगा और हैवी रेनफॉल होगा, जिसकी वजह से इस तरह के इंसिडेंट बढ़ जाएंगे। इसके साथ साथ हम बहुत सारे यहाँ पे ना हाइड्रो प्रोजेक्ट्स चला रहे हैं। इन हाइड्रो प्रोजेक्ट्स की वजह से क्या होता है कि हमें डैम्स बनाने पड़ते हैं इन रीजन्स में। अब इन रीजन्स में जैसे ही हम डैम्स बनाते हैं तो यहाँ पे सिस्मिक एक्टिविटी बढ़ जाती है। सिस्मिक जो ट्रेमर्स होते हैं, जो अर्थक्वेक्स होते हैं, वो फ्रीक्वेंट हो जाते हैं। अब ऐसा क्यों होता है? Geography में देखिए एक कंसेप्ट होता है आइसोस्टेसी का। आइसोस्टेसी अगर आपने नहीं पढ़ा तो मैं कभी किसी वीडियो में डिटेल में डिस्कस करूँगा। आइसोस्टेसी का जो कंसेप्ट होता है मेनली वो ये बताता है कि किस तरीके से जो अर्थ है ना, अर्थ का जो क्रस्ट है वो खुद को बैलेंस करता है। अर्थ के क्रस्ट के ऊपर जो भी मटेरियल है वो किस तरीके से खुद को बैलेंस करता है। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या होता है कि जो क्रस्ट है ना वो फ्लो, फ्लोट कर रहा है मैग्मा पे, और इस क्रस्ट के ऊपर जो भी मटेरियल है वो एक तरीके से बैलेंस्ड फॉर्म में है। अब हम इसके ऊपर क्या करते हैं कि बहुत सारे हाइड्रो प्रोजेक्ट चला देते हैं, डैम्स बना देते हैं, बहुत सारा पानी स्टोर करते हैं। अब बहुत सारा पानी स्टोर करने से क्या होता है, ऊपर वाटर का जो वॉल्यूम है वो बढ़ता है, वेट बढ़ता है, और इस तरीके से क्या होता है कि जो आइसोस्टेसी बैलेंस हो है वो आ, मतलब अनबैलेंस हो जाता है, और यहाँ पे हमें जो प्लेट्स में मूवमेंट्स देखने को मिलती हैं। तो इस तरीके का एक कंसेप्ट होता है आइसोस्टेसी का। उसके अकॉर्डिंग जो ह्यूमन फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से हमें बहुत सारी ये सिस्मिक एक्टिविटीज़ यहाँ इस रीजन में देखने को मिलती हैं। तो कुछ ऐसे रीजन्स हैं जिसकी वजह से जो ये Glacial Lake Outburst हैं ये फ्रिक्वेंटली हो सकते हैं आने वाले समय में। ठीक है, तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। उम्मीद करता हूँ Glacial Lake Outburst का जो कंसेप्ट है आप समझ गए होंगे। इस वीडियो में दोस्तों हम इतना ही रखेंगे, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।